आप सभी का आपके अपने YouTube channel super concept classes में स्वागत है। जैसे कि आप सभी को पता होगा कि क्लास नाइन्थ और Class 11th का रजिस्ट्रेशन फॉर्म भराया जा रहा है और आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि ये जो आपका क्लास नाइन्थ और Class 11th का रजिस्ट्रेशन फॉर्म भराया जा रहा है, इसके साथ आपका क्या-क्या Documents लगेगा। हर एक चीज़ के बारे में यहाँ पर मैं आपको सिंपल तरीके से बताने वाला हूँ और यहाँ पर मैं आपको Documents भी दिखाऊंगा कि ये जो आपका रजिस्ट्रेशन फॉर्म है ना, इसके साथ आपको कौन-कौन सा डॉक्यूमेंट सबमिट करना है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और जितना हो सके इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए ताकि हर एक स्टूडेंट्स के पास ये वीडियो पहुंच जाए। और देखिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है कि देखिए अभी जैक बोर्ड की ओर से जितना भी मॉडल पेपर आया हुआ है ना, हर एक मॉडल पेपर का तैयारी आप लोग अच्छे तरीके से करिए, चाहे आप क्लास नाइन्थ में हो, टेंथ में हो, इलेवेंथ में हो या फिर ट्वेल्थ में हो, हर एक मॉडल पेपर का तैयारी करिए। क्योंकि देखिए मॉडल पेपर जो होता है ना, इसी से एग्जाम में मतलब अधिकतर क्वेश्चन पूछे जाते हैं। और मैं भी हर एक मॉडल पेपर का सोल्यूशन आपको करवा रहा हूँ। आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर देख सकते हैं, वहां पर आपको हर एक चीज़ का प्लेलिस्ट मिल जाएगा जिसकी मदद से आप हर एक वीडियो को बहुत ही आसानी से देख सकते हैं। तो चलिए एक एक करके डिस्कस करेंगे कि यहाँ पर आपका क्या-क्या Documents लगेगा। अगर आपके पास Documents नहीं है ना तो आप Documents फटाफट बनवा लीजिए, या फिर अभी टाइम है ना, आप Documents बनवा भी सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर क्या-क्या लगेगा, एक एक करके हम लोग हर एक चीज़ को डिस्कस करेंगे। देखिए मेरा थोड़ा सा तबीयत खराब है, इसलिए आपको थोड़ा सा वॉइस में मतलब प्रॉब्लम लग सकता है, क्या कोई इशू नहीं है। देखिए सबसे पहले हम लोग बात करते हैं क्लास नाइन्थ का जो आपका रजिस्ट्रेशन हो रहा है, इसमें आपका क्या-क्या Documents लगेगा। फिर हम लोग Class 11th के ऊपर भी डिस्कस करेंगे। तो देखिए यहाँ पर सबसे पहले ना आप इस फॉर्म को देखिए, ये जो फॉर्म आप देख पा रहे हैं ये हमारा क्लास नाइन्थ का रजिस्ट्रेशन फॉर्म है। और देखिए एक्चुअल में यहाँ पर क्या है कि यहाँ पर जो भी चीज़ है ना, आप हर एक चीज़ को एकदम अच्छे तरीके से और सही सही भरिए, क्योंकि यहाँ पर अगर आप कोई भी चीज़ को गलत भरते हैं ना तो आपको फ्यूचर में बहुत ही ज़्यादा दिक्कत होने वाला है। और देखिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बात, जो सब्जेक्ट होते हैं ना, जो सब्जेक्ट होते हैं आपको कौन कौन सा सब्जेक्ट रखना है, कौन कौन सा सब्जेक्ट आपको लेना है, आप पहले ही सोच लीजिए। क्योंकि देखिए यहाँ पर ये जो रजिस्ट्रेशन फॉर्म है ना, यहाँ पर जो सब्जेक्ट आप भर देंगे वही सब्जेक्ट आपका हो जाएगा। इसलिए आप बार बार सोच लीजिए, समझ लीजिए कि आपको रखना क्या है, क्या नहीं रखना है, उसी के अकॉर्डिंग आप काम करिए। क्योंकि देखिए यहाँ पर क्या होता है, बहुत सारे बच्चे क्लास नाइन्थ में नहीं सोचते हैं, जिनको मतलब क्लास टेंथ में बहुत ही ज़्यादा दिक्कत हो जाता है, उनको लगता है कि नहीं मुझे तो ये सब्जेक्ट नहीं रखना चाहिए था, लेकिन रख लेते हैं तो, और बाद में किसी भी प्रकार का कोई चेंजिंग नहीं होगा। इसलिए जो भी करना है पहले आप सोचिए, समझिए, फिर जो भी भरना है आप भरिएगा। तो यहाँ पर देखिए जो भी नाम वगैरह जो भी होंगे, फादर्स नेम, मदर्स नेम, जो भी चीज़ है, आप हर एक चीज़ को अच्छे तरीके से भरिए। और देखिए मैं जिस चीज़ का जिक्र कर रहा था सब्जेक्ट, तो यहाँ पर जो सब्जेक्ट है ना, इस सब्जेक्ट को आप अच्छे तरीके से भरिएगा। और यहाँ पर और एक इंपॉर्टेंट बात है कि मीडियम ऑफ एग्जामिनेशन, मतलब आप जो एग्जाम दीजिएगा किस लैंग्वेज में दीजिएगा, हिंदी, इंग्लिश, बंगाली, उर्दू, आप जो भी मतलब लैंग्वेज में दीजिएगा, जो भी भाषा में दीजिएगा, आपको यहाँ पर सिलेक्ट करना है। तो अधिकतर बच्चे आप लोग मतलब हिंदी से दीजिएगा तो यहाँ पर आप हिंदी हिंदी पे टिक कर दीजिएगा, ठीक है। और यहाँ पर सब्जेक्ट को आप एकदम अच्छे तरीके से और एकदम बहुत ही सावधानी पूर्वक भरिएगा ताकि किसी भी प्रकार का कोई गलती ना हो। और एक इंपॉर्टेंट बात देखिए, कि जो फोटो होगा ना, फोटो को आप अच्छा फोटो यहाँ पर लगाइएगा और जो सिग्नेचर होगा इसी बॉक्स के अंदर में होना चाहिए। और ये जो आपका फोटो रहेगा और ये जो सिग्नेचर रहेगा ना, ये आपके एडमिट कार्ड में आने वाले हैं, इसलिए आप ये जो चीज़ होगा अच्छे तरीके से दीजिएगा, ठीक है। आगे देखिए यहाँ पर, यहाँ पर क्या क्या Documents लगने वाला है क्लास नाइन्थ का। तो देखिए यहाँ पर क्या क्या लगेगा। पहला बात आपका लग जाएगा क्लास एट क्लास का आपका एडमिट कार्ड लगेगा, ठीक है। एट क्लास का आपका मार्कशीट लगेगा और एट क्लास का एक चेक लिस्ट होता है, तो ये तीन चीज़ लग जाएगा एट क्लास का। एट क्लास का एडमिट कार्ड, एट क्लास का मार्कशीट और एट क्लास का चेक लिस्ट, ये तीन चीज़ आपको लगेगा यहाँ पर। और देखिए आगे आपका यहाँ पर क्या क्या लगने वाला है। एक आपका लगेगा जाति प्रमाण पत्र, एक आपका लगेगा आवासीय प्रमाण पत्र, एक आपका लगेगा आय प्रमाण पत्र, ठीक है। यहाँ पर देखिए और क्या क्या लगेगा। एक आपका लगेगा आधार कार्ड, एक आपका लगेगा फोटो और एक आपका लगेगा दिव्यांग प्रमाण पत्र। देखिए अगर आप हैंडीकेप्ड है, अगर आप विकलांग है ना, तो ये चीज़ आपका लगेगा। अगर आप विकलांग नहीं है, हैंडीकेप्ड नहीं है, दिव्यांग नहीं है, तो ये चीज़ आपको देने का जरूरत नहीं है। और देखिए जहाँ तक मुझे उम्मीद है यहाँ पर करीबन आपका शायद दो फोटो लग सकता है, पासपोर्ट साइज दो फोटो लगेगा। तो ये सब जो Documents आप फटाफट बनवा लीजिए। देखिए यहाँ पर आपके मन में क्वेश्चन उठेगा कि सर ये एडमिट कार्ड, मार्कशीट और ये चेकलिस्ट क्या होता है। खैर एडमिट कार्ड, मार्कशीट के बारे में तो हमें पता है, लेकिन ये दो चीज़ हमारे पास नहीं है और ये चेकलिस्ट भी हमारे पास नहीं है, तो हम यहाँ पर क्या देंगे। तो देखिए आपको देना क्या क्या है अभी मैं आपको दिखाऊंगा और बताऊंगा भी। तो आपको जाति, आवासीय और आय तीनों दे देना है, आधार कार्ड दे देना है, फोटो दे देना है, ठीक है। और अगर आप दिव्यांग हैं तो यहाँ पर आप दिव्यांग का सर्टिफिकेट भी दे दीजिएगा। यहाँ पर आप थोड़ा सा देख लीजिए, ये जो चीज़ आप देख पा रहे होंगे ना, यही होता है आपका चेक लिस्ट। कुछ इस प्रकार से होगा आपका चेक लिस्ट, जो मतलब आपके पास नहीं होगा, ये आपके स्कूल में होगा, ये आपके स्कूल में होगा, जो स्कूल के जो हेडमास्टर होंगे वो निकाल लेंगे, आपको उतना टेंशन नहीं लेना है, ठीक है। और देखिए बात रहा यहाँ पर एडमिट कार्ड का, तो एडमिट कार्ड कुछ इस प्रकार से होता है। ये रहा आपका एडमिट कार्ड। देखिए यहाँ पर मैं अगर एक बात बोलूँ, यहाँ पर जो आपका क्लास नाइन्थ में जो जो बच्चे मतलब रजिस्ट्रेशन करवा रहे हैं ना, तो आप लोग का कोरोना वायरस के कारण आप लोग का एग्जाम नहीं हुआ था, ठीक है। तो यहाँ पर ना तो आपको एडमिट कार्ड देना है, ना आपको मार्कशीट देना है और ना ही आपको चेकलिस्ट देना है। मतलब ये तीन चीज़ यहाँ पर आपका नहीं लगने वाला है, इस बात को आप जान लीजिए। तो आपका लगेगा क्या क्या यहाँ पर आप देख लीजिए। एक आपका लग जाएगा जाति, आवासीय, आय, आधार कार्ड और फोटो, बस यही चीज़ आपका लगने वाला है। आधार कार्ड यहाँ पर बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आधार कार्ड आपको देना ही देना है, फोटो देना है, आय देना है, जाति आवासीय देना है। देखिए अगर आय प्रमाण पत्र नहीं भी है तो चलेगा, लेकिन जाति और आवासीय मांगेगा, और विशेष करके जाति तो मांगेगा ही मांगेगा। आगे देखिए अब हम लोग बात करते हैं क्लास इलेवेंथ का, ठीक है। क्लास इलेवेंथ का आपने देख लिया कि एडमिट कार्ड कैसा होता है, चेकलिस्ट कैसे होता है। तो चलिए अब हम लोग डिस्कस करते हैं क्लास इलेवेंथ का जो रजिस्ट्रेशन होने वाला है, इसमें क्या क्या आपका Documents लगेगा। तो थोड़ा सा आप लोग यहाँ पर फॉर्म को देख लीजिए, और इस पर मैंने एक वीडियो भी बनाया था कि जो आपका फॉर्म है, यहाँ पर आपको फॉर्म को किस प्रकार से भरना है। और देखिए जो फॉर्म को आप भरिएगा ना, फॉर्म भरने के टाइम में गलती ना करिए, क्योंकि अगर आप गलती कर देते हैं तो आपको फ्यूचर में बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम होने वाला है। और जो सब्जेक्ट है ना, सब्जेक्ट यहाँ पर देखिए सब्जेक्ट का लिस्ट है आपका, आर्ट्स का हो गया, कॉमर्स का हो गया, फिर नीचे आपको यहाँ पर साइंस का भी मिल जाएगा। तो जो सब्जेक्ट होंगे ना, सब्जेक्ट को आपको एकदम बहुत ही अच्छे तरीके से और साफ साफ, और जो भी सब्जेक्ट आपको लेना है आप पहले सोच लीजिए, दस बार सोच लीजिए, क्योंकि आगे आपका चेंज नहीं होने वाला है। और यहाँ पर ये जो सब्जेक्ट आप लोग लीजिएगा यही आपका क्लास ट्वेल्थ में रहेगा, और क्लास ट्वेल्थ का जो आपका एग्जाम होगा ना, इसी सब्जेक्ट का एग्जाम होगा क्लास ट्वेल्थ में भी, ठीक है। तो आपको एकदम सब्जेक्ट को एकदम अच्छे तरीके से सोच विचार करके रखना है। अब ये नहीं कि मतलब जो मन में आया रख दिए, फिर मतलब बाद में लगेगा कि नहीं सर ये तो हमें रखना नहीं चाहिए था, हम सर चेंज करेंगे, कैसे होगा, क्या होगा, क्यों नहीं होगा। तो ये सब चीज़ के चक्कर में मत पड़िए, जो भी करना है अभी करिए, क्योंकि मैं बार बार कहता हूँ कि आपका जो सब्जेक्ट है ना, सब्जेक्ट आपका चेंज नहीं होगा। जो सब्जेक्ट आप रखेंगे अभी क्लास इलेवेंथ में, वही आपका क्लास ट्वेल्थ में रहेगा। तो आप सोच लीजिए कि आपको कौन सा सब्जेक्ट रखना है, कौन सा सब्जेक्ट आपको अच्छा लगता है। और देखिए, और एक इंपॉर्टेंट बात कि जो आपका एडिशनल सब्जेक्ट होता है, चाहे आपका आर्ट्स में हो, साइंस में हो या फिर कॉमर्स में हो, अगर आपको एडिशनल सब्जेक्ट रखने का मन करता है तो रखिए, नहीं तो किसी के बहकावे में आके कोई मतलब अपने दोस्त का मतलब देख के ये सब मत करिए। अगर आपको रखना है तो रखिए, नहीं रखना तो मत रखिए। यहाँ पर क्लास टेंथ में जिस प्रकार से एडिशनल का जो कारनामा है ना, यहाँ पर ट्वेल्थ में कुछ भी ऐसा नहीं है। बस यहाँ पर समझिए कि आपको एक मतलब यहाँ पर एक एक्स्ट्रा बोझ अपने ऊपर में ले रहे हैं। तो आप रखना है तो आप रख सकते हैं, लेकिन आप सोच लीजिएगा पहले। तो चलिए बात करते हैं कि Documents क्या क्या लगेगा। तो देखिए यहाँ पर क्या क्या आपका लगने वाला है, और ये सब चीज़ आपके पास है, ठीक है, ये सब चीज़ आपके पास है, क्योंकि अगर आपका एग्जाम नहीं भी हुआ था ना कोरोना वायरस के चलते, लेकिन फिर भी हर एक Documents आपके पास है, क्योंकि स्कूल के थ्रू से आपको हर एक Documents दिया गया है। तो देखिए क्या क्या लगेगा यहाँ पर आपका, यहाँ पर Documents देख लीजिए। तो पहला बात यहाँ पर आपका लग जाएगा क्लास टेंथ का जो आपका एडमिट कार्ड है, तो एडमिट कार्ड आपका लग जाएगा। क्लास टेंथ का मार्कशीट लग जाएगा यहाँ पर, और क्लास टेंथ का जो रजिस्ट्रेशन स्लिप है ना, वो भी आपका लग जाएगा। और देखिए हाल फिलहाल में जब आप क्लास इलेवेंथ में मतलब एडमिशन कराए हैं, ठीक है, यहाँ पर आपका इलेवेंथ, ठीक है, ये आपका इलेवेंथ है, ठीक है, इलेवेंथ है, क्लास इलेवेंथ का आपका एडमिशन स्लिप, क्लास इलेवेंथ का, टेंथ का नहीं, थोड़ा वहाँ पर मिसप्रिंट है। क्लास इलेवेंथ का आपको क्या देना है, ये मतलब कुछ नहीं है, ठीक है, ये कुछ नहीं है, मतलब इसको भूल जाइए आप, इसको आप भूल जाइए। मतलब आपको क्या देना है, तो क्लास इलेवेंथ का एडमिशन स्लिप देना है, बात क्लियर। क्लास टेंथ का रजिस्ट्रेशन स्लिप देना है और क्लास इलेवेंथ का एडमिशन स्लिप देना है। जो अभी आप हाल फिलहाल में जो एडमिशन कराए हैं ना, उसका जो एडमिशन स्लिप आपको मिला है क्लास इलेवेंथ में जब आप एडमिशन कराए, उसका जो आपको मिला ना एडमिशन स्लिप, वो वाला आपको देना है, मतलब जेरोक्स देना है। और यहाँ पर फिर से आपका लगेगा जाति प्रमाण पत्र, आवासीय प्रमाण पत्र, आय प्रमाण पत्र, और यहाँ पर देखिए आधार कार्ड लगेगा, फोटो लगेगा, और अगर आप हैंडीकेप्ड है, दिव्यांग है, तो दिव्यांग का सर्टिफिकेट लग जाएगा। मतलब बात समझ पा रहे हैं क्या क्या आपका लग रहा है यहाँ पर। मैं फिर से एक बार रिपीट कर देता हूँ। क्लास टेंथ का एडमिट कार्ड, क्लास टेंथ का मार्कशीट, क्लास टेंथ का रजिस्ट्रेशन स्लिप और क्लास इलेवेंथ का, क्लास इलेवेंथ का एडमिशन स्लिप, ठीक है, क्लास इलेवेंथ का एडमिशन स्लिप लगेगा, याद रखिएगा यहाँ पर टेंथ नहीं, क्लास इलेवेंथ जो आप अभी एडमिशन कराए हैं हाल फिलहाल में, जो क्लास इलेवेंथ में जो आपने एडमिशन कराया, तो क्लास इलेवेंथ का जो एडमिशन स्लिप है, एडमिशन स्लिप आपको देना है। फिर यहाँ पर आपको जाति आवासीय आय देना है, आधार कार्ड देना है, फोटो देना है, अगर आप दिव्यांग है तो दिव्यांग का सर्टिफिकेट देना है।
तो बस ये सारे Documents आपके लगने वाले हैं। तो और जो फोटो रहेगा पासपोर्ट साइज रहेगा। और अगर आपको मान के चलिए और किसी भी प्रकार का कोई जानकारी चाहिए तो आप नीचे कमेंट सेक्शन पे कमेंट करिएगा, कोई इशू नहीं है, मैं बताऊंगा आपको। खैर ये चीज़ आप जान लीजिएगा, यहाँ पर ये मतलब जो आपका मतलब एडमिशन जो स्लिप लगेगा ये इलेवेंथ क्लास का लगेगा, ठीक है, इलेवेंथ क्लास का लगेगा। और आपको हर एक चीज़ जेरोक्स देना है। और आप ये जो रजिस्ट्रेशन फॉर्म है जब आप इसको भरिएगा तो इसका आप क्या करिएगा, एक कॉपी जेरोक्स अपने पास रखिएगा। क्यों रखिएगा मैं आपको बता देता हूँ, चाहे आप क्लास नाइन्थ में हो या फिर इलेवेंथ में हो। मान के चलिए सपोज that आपने तो सही भर दिया, नेट में किसी भी प्रकार का कोई गलती होता है तो उस टाइम क्या होगा, आपकी के ऊपर में आ जाएगा सारा चीज, बोलेगा कि नहीं आप ही ऐसे भरे हैं। लेकिन अगर आप एक प्रूफ अगर एक कॉपी जेरॉक्स करके अगर अपने पास रखते हैं ना तो कोई आपको ऐसा बोल नहीं पाएगा ना। तो इसलिए क्या करिएगा, एक कॉपी अपने पास जेरॉक्स करके रख लीजिएगा जो आपके लिए वेस्ट होने वाला है। तो बस ये सारे Documents आपको रेडी करने हैं। अगर आपके पास रेडी है तो जाइए और पहले सर से कांटेक्ट कर लीजिए कि सर अभी मतलब रजिस्ट्रेशन हमारे स्कूल में स्टार्ट हुआ है कि नहीं हुआ है। ऐसे रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो गया है लेकिन बहुत सारे स्कूलों में अभी नहीं हुआ है, तो आप लोग देख लीजिएगा, थोड़ा पता कर लीजिएगा। और ये सारे Documents आपका यहाँ पर लगने वाला है। तो अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करिए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you, जय हिंद।